जापान से लेकर चीन तक आर्थिक मंदी का सामना कर रहे हैं और उनकी इकोनॉमी दिन पर दिन माइनस की ओर जा रही है। लेकिन हम आपको बता दें, इसी बीच भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर कुछ ऐसे खुलासे हो रहे हैं जिससे भारत की इकोनॉमी आसमान में पहुँचने वाली है। कुछ समय पहले भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा साल 2025 का यूनियन बजट पेश किया गया, जिसमें कुछ ऐसी जानकारियाँ सामने आई जिससे उन देशों के होश उड़ गए जो दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश थे। दरअसल भारत एक ऐसे सेक्टर में कदम रख चुका है जो भारत को आने वाले समय में सुपर पावर बना सकती है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे सेक्टर की जिसको लेकर हाल ही में बजट अनाउंसमेंट के समय खुलासे किए गए और हाल ही में खबर निकल कर आ रही है कि डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए भारत क्रिटिकल मिनरल की माइनिंग और उसके प्रोसेसिंग पर काम करने जा रहा है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, ऐसे मिनरल को हम चीन और कजाकिस्तान जैसे अन्य देशों से खरीदते थे और इसके बहुत सारे उपयोग है और इससे भारत का इतना ज्यादा मुनाफा होने जा रहा है कि आप इसके बारे में सोच भी नहीं सकते। इसके अलावा भारत के घरेलू उद्योगों को भी इससे बढ़ावा देने के लिए कई प्रोडक्ट पर इंपोर्ट ड्यूटी को बढ़ा दिया गया है। इससे चीन और अमेरिका को भारत की तरफ से बहुत बड़ा झटका लगा है। भारत के बजट अनाउंसमेंट के बाद चीन जैसे देशों की खटिया क्यों खड़ी हो रही है, आइए इस वीडियो में समझते हैं। देखिए, इस बार भारत की इकोनॉमी दिन प्रतिदिन रिकॉर्ड तोड़ रही है और वह भी ऐसे वक्त पर जब दुनिया के सुपर पावर देश कहे जाने वाले जापान और चीन आर्थिक मंदी का सामना कर रहे हैं और उनकी अर्थव्यवस्था डगमगा रही है। और हाल ही में भारत के फाइनेंशियल मिनिस्टर निर्मला सीतारमण द्वारा जो बजट पेश के दौरान खुलासे किए गए हैं, उसने सुपर पावर देशों की नींद उड़ा रखी है। फिलहाल सबसे पहले इस रिपोर्ट को देखिए, जिसमें आप साफ साफ देख पाएँगे कि JP Morgan ignite four billion dollar rush in Indian bonds. मतलब साफ है कि जेपी मॉर्गन जो दुनिया की सबसे बड़ी बॉन्ड्स इन्वेस्टर कंपनी है, उसकी तरफ से भारत पर 40 बिलियन डॉलर की धन वर्षा हो चुकी है, जिससे भारत अपने देश के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के जो बुलेट ट्रेन जैसे रेलवे प्रोजेक्ट है उसको चीन और जापान से भी ज्यादा एडवांस बना सकता है। आपको बता दें कि 4 बिलियन डॉलर कोई छोटा अमाउंट नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 30 ऐसे देश हैं जिनकी इकोनॉमी इसके आसपास भी नहीं आती। आप समझ सकते हैं कि भारत यदि इतने अमाउंट का किसी पार्टिकुलर सेक्टर में इन्वेस्ट कर दे तो उस सेक्टर में चीन, जापान और अमेरिका जैसे देश को पीछे हटने से कोई भी नहीं रोक सकता। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जेपी मॉर्गन वही बॉन्ड इन्वेस्टर कंपनी है जिसके बलबूते आज के समय में चीन सुपर पावर बनकर बैठा है। लेकिन भारत के लिए यह अच्छी खबर है कि चीन की इकोनॉमिक मार्केट दिन प्रतिदिन घाटती जा रही है, जिससे बॉन्ड इन्वेस्टर अपने हाथ को चीन से पीछे हटा चुके हैं और अब यही बॉन्ड इन्वेस्टर भारत के ऊपर अपने हाथ को रख चुके हैं और इनको भारत पर इतना ज्यादा विश्वास हो चुका है कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए शुरुआत में ही 40 बिलियन डॉलर को इन्वेस्ट करने की तैयारी उनकी तरफ से की जा रही है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार जो बजट पेश किया गया है, उसके मुताबिक भारत में ज्यादातर इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए रेलवे सेक्टर रिन्यूएबल एनर्जी और डिजिटल कनेक्टिविटी के तहत गांव के कोने कोने तक 4G और 5G सर्विस को जल्द से जल्द पहुंचाया जाएगा। और सबसे खास बात यह है कि इसमें भारत की आत्मनिर्भरता को बढ़ावा दिए जाने के लिए अधिकतर प्रोजेक्ट के कॉन्ट्रैक्ट भारत की कंपनियों को ही मिलने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें कि मॉर्गन, जो दुनिया की सबसे बड़ी बॉन्ड्स इन्वेस्टर इंडेक्स है, उसकी तरफ से भारत को 40 बिलियन डॉलर मिल रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इंडेक्स इन्वेस्टर चीन की तिजोरी से पैसा निकालना शुरू कर चुकी है, क्योंकि जब चीन में क्राइसिस देखने को मिल रहा है तो इस इंडेक्स ने चीन के ऊपर से हाथ खींच लिया है और भारत में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है। वैसे तो यह खबर बजट अनाउंसमेंट के पहले निकल कर आई थी, लेकिन यह बजट के नजरिए से बेहद ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आप इस रिपोर्ट को देखें तो इसका अनाउंसमेंट बजट के दौरान किया गया कि भारत की इकोनॉमी को नई रफ्तार देने के लिए इलेक्ट्रिसिटी और पावर जनरेशन पर काफी ज्यादा ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि देखा जाए तो भारत धीरे धीरे या कहें कि मजबूती के साथ इलेक्ट्रिक कंपोनेंट एक्सपोर्ट के मामले में भी अपनी पहचान बना रहा है। यहां तक कि भारत के द्वारा कई देशों में में इलेक्ट्रिक कंपोनेंट और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पोर्ट भी भारी भरकम मात्रा में किया जा रहा है। लेकिन लगभग सभी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट और डिवाइसेस पोर्ट जिन क्रिटिकल मिनरल्स और रेयर अर्थ मेटल्स से बनाए जाते हैं, उसकी माइनिंग भारत में बहुत ही कम मात्रा में हो पाती है, जिसके कारण हमें क्रिटिकल मिनरल्स को ज्यादातर चीन और कजाकिस्तान जैसे देशों से खरीदना पड़ता है, जिससे भारत के इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस चीन की अपेक्षा महंगी हो जाती है और ग्लोबल मार्केट में कंपीटेटिव प्राइस के चलते ही भारत को पीछे हटना पड़ता है, जबकि चीन में खुद क्रिटिकल मिनरल पाए जाते हैं, जिससे वह लो कॉस्ट में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पोर्ट करने वाला देश बन चुका है। फिलहाल भारत ने चीन को इस सेक्टर में पीछे करने के लिए इस बार के बजट में क्रिटिक क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया है और कहा गया है कि जो क्रिटिकल मिनरल्स के भंडार भारत में मिले हैं, उसकी माइनिंग के लिए सरकार खुद मैदान में उतरने जा रही है, जिससे अब चीन को इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में कड़ी टक्कर मिलने वाली है। ये वीडियो आपको कैसी लगी comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।